शिक्षा और महानता, किसी भी समाज को, किसी भी राष्ट्र को अगर महान बनाना है, बस एक चीज में परिवर्तन कर दो, शिक्षा में, उसकी महानता को आप रोक नहीं पाओगे, उसकी ग्रेटनेस को आप रोक नहीं पाओगे। कभी कभी कुछ नोबल चीजें वो ट्रांसफॉर्म होके बड़ा कुरूप रूप ले लेती हैं। हिंदुस्तान में दान देना धर्म की प्रक्रिया है, इस्लाम में भी है, ईसाइयत में भी है। ये जितने भी गुरुकुल वगैरह चलते थे, आश्रम वगैरह चलते थे, यहां जो स्टूडेंट पढ़ते थे वो किसी के भी घर के हों, किसी के भी, कृष्ण राजा के घर के हैं, सुदामा आम घर के हैं, किसी भी घर के, राम राजा के घर के हैं, लेकिन जब वो आश्रम जा रहे हैं तो राजा वाजा कुछ नहीं, फिर आश्रम के कानून को उन्हें फॉलो करना पड़ेगा। और स्टूडेंट कैसे रहेगा? भिक्षु की तरह, भिखारी नहीं, भिक्षु। उसे बाहर जाकर भिक्षा मांगनी पड़ेगी, उसे भिक्षा पर आश्रम चलेगा। यह पहला चरण होता था किसी स्टूडेंट के लिए, भिक्षु। क्यों? अहंकार को मारना। आप सीख ही तभी सकते हैं जब आपका अहंकार खत्म हो चुका हो। जैसे हमारे हमारे पास बहुत लोग आते हैं, ये हमारे पापा छत्तीस छत्तीसगढ़ में जी डी पी हैं, डी जी पी हैं सर। अच्छा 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 अच्छा, तो टेंडर दिलाओगे कोई छत्तीसगढ़ में? नहीं नहीं सर, हम तो ऐसे ही बता रहे थे। क्यों बता रहे हो, क्यों बता रहे हो, क्या बदल जाएगा उससे? तुम सीखने आए हो। अगर हमें दबाव में ले लोगे कि डी जी पी साहब का बेटा है, कुछ कह दो तो बुरा ना मान जाए, तो तुम हमसे कभी सीख ही नहीं पाओगे। आज आज परिवार का वातावरण है, फैमिली और पोस्ट। आज स्टूडेंट चार घंटा स्कूल में रहेगा, बाकी बीस घंटा घर में रहेगा। चार घंटा स्कूल में रहेगा, बाकी बीस घंटा, यानी सर्वाधिक प्रभाव उसके ऊपर कहां का होगा? परिवार का। यह एक दूसरा बहुत बड़ा परिवर्तन है। आश्रम में रहना और परिवार में रहना दो बिल्कुल अलग अलग बातें। हालांकि आज भी बड़ी सारी धार्मिक संस्थाएं चल रही हैं जो छोटे छोटे बच्चों को शुरू से ही घर से बुला लेती हैं, लेकिन उनका रिजल्ट अब उतना अच्छा नहीं रहा। हमारे यू पी में सबसे ज्यादा मदरसा है, सबसे ज्यादा, लेकिन मुसलमानों की स्थिति बहुत खराब है। जबकि उसी मदरसा से किसी जमाने में राजा राम मोहन रॉय जैसे लोग पढ़े हुए थे। राजा राम मोहन रॉय, फारसी आती थी, अरबी आती थी, मदरसा के पढ़े हुए। आप समझ सकते हैं कि उस जमाने में मदरसा की शिक्षा का स्तर कितना ऊंचा रहा होगा। सर, शिक्षा का कोई भी स्थल बुरा नहीं होता।